Hi everyone, welcome back to Banking Boost YouTube channel. आज हम लोग इस पार्टिकुलर वीडियो में कवर करेंगे ESIC UDC phase 3 का computer skill test को, और इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा MS word का लेक्चर नंबर 4। और MS word के अंदर मैंने 3 लेक्चर ऑलरेडी ले रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है उन वीडियोज़ को तो आप लोग जरूर देख लेना उन वीडियोज़ को, ठीक है। और जो भी न्यू स्टूडेंट है आप लोग को इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाना है, वहाँ पर आप लोगों को कंप्लीट प्लेलिस्ट मिल जाएगा computer skill test का। साथ ही साथ आप लोगों को मैं टेलीग्राम का लिंक भी पिन कर दूंगा, वहां से आप लोग टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं और अपना पीडीएफ को भी डाउनलोड करके खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं आज का वीडियो को। उससे पहले मैं एक आप लोगों को छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल हो तो आप लोग चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, तभी मैं आप लोगों को इस तरह का वीडियो आगे कंटिन्यू कर पाऊंगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो चलो देख लेते हैं आज का वीडियो। मैं पहले यहाँ पर सैम्पल पेपर को ओपन कर लिया हो, ठीक है। ये 2019 का है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, पार्ट बी और पार्ट ए मैंने ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, ठीक है। और MS word जो है यहाँ पर 20 मार्क्स का होता है, ध्यान रखना। और क्वेश्चन भी यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, ये पहले पढ़ना है आप लोगों को, तो मैं इंस्ट्रक्शन पढ़ के बताता हूँ आप लोगों को। Reproduce the text using MS Word with the font type Tahoma. आप लोगों को फॉन्ट टाइप जो रखना है ताहोमा रखना है, as per the format and guidelines given below and save the file in correct format. और आप लोगों को जो फाइल सेव करना है वो करेक्ट फॉर्मेट में करना है। Perform the following as per given text. आप लोगों को सारा चीज़ परफॉर्म करना है, जैसे कि गिवन दिया गया है टेक्स्ट उसी तरह से आप लोगों को करना है। There are 4 font size, यहाँ पर आप लोगों को 4 फॉन्ट साइज देखने को मिलेगा, 10, 11, 12 and 20। Used along with single double line space. यहाँ पर आप लोगों को या तो सिंगल या फिर डबल स्पेसिंग यूज करना पड़ेगा। एंड फॉर्मेटिंग, then आप लोगों को फॉर्मेटिंग करना पड़ेगा। Alignment, bold, italics, underline and the combination. यहाँ पर कुछ भी कॉम्बिनेशन भी हो सकता है या फिर इंडिविजुअल भी हो सकता है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कुछ क्या बोला गया है नोट में। All text is in font type of Tahoma. जितना भी यहाँ पर आप लोगों को टेक्स्ट है वो आप लोगों को ताहोमा फॉन्ट में रखना है। Alignment of each paragraph is to be done as given. Alignment यहाँ पर जो भी देना है आप लोगों को, यहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है उसके हिसाब से आप लोगों को करना है, ध्यान रखना है। और यहाँ पर क्या बोला, instruction not to be typed. ये जो भी इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दिया गया है लेफ्ट साइड में, ये आप लोगों को टाइप नहीं करना है। तो चलो आप देख लेते हैं क्या क्या करना है हम लोग को। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो टॉप राइट साइड में रोल नंबर और नेम लिखना है। तो पहले इसको मैं कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर MS word को ओपन कर ले कर लिया हूँ, ठीक है। और मेरा जो वर्जन है 2013 का है, आप लोग का हो सकता है 7 का हो, 10 का हो या फिर 2013 का अपर भी हो सकता है। तो सभी में फंक्शन जो है लगभग सेम ही होता है, ठीक है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे देखने को आप लोग को मिलता है। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, रोल नंबर लिखना है। तो पहले मैं रोल नंबर कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये रहा रोल नंबर। रोल नंबर मैं कुछ भी दे देता हूँ रैंडम 1 2 3 4 5 6। Then उसके बाद आप लोग को नेम लिखना है। तो मैं यहाँ पर नेम भी दे देता हूँ कुछ भी, एक्स वाई जेड दे देता हूँ, एक्स वाई जेड, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक गैप बन रहा है, ठीक है। लेकिन पीडीएफ में अगर आप लोग देखो तो यहाँ पर गैप नहीं बन रहा है, ठीक है। तो इसको गैप को हम लोग रिमूव कर देंगे। कैसे करेंगे देखो, आप लोगों को देखो वर्ड स्टार्ट करने से पहले पैराग्राफ में स्पेसिंग में चले जाना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे आप लोग लाइन स्पेसिंग ऑप्शन में जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद आप लोग को बाय डिफॉल्ट इसको जीरो कर देना है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट ये एट रहता है, ठीक है। तो इसको हम लोग जीरो कर देंगे और यहाँ पर मल्टीप्लाई मल्टीपल आप लोग को देखने को मिलता है, तो इसको भी आप लोग को सिंगल कर देना है और सेट एज डिफॉल्ट कर देना है और यहाँ पर दिस डॉक्यूमेंट ओनली में ओके कर देना है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर स्पेस जो है रिमूव हो चुका है और देखो पीडीएफ में यहाँ पर राइट साइड में है, टॉप राइट साइड में रोल नंबर और नेम, तो इसको हम लोग टॉप राइट साइड में कैसे करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल आर प्रेस कर सकते हो या फिर आप लोग यहाँ से भी कर सकते हो, ठीक है। तो देखो ये अब लेफ्ट साइड की ओर चला आया है। अब आप लोग एक चीज देख सकते हो यहाँ पर क्या बोल रहा है, insert a text box font size twenty alignment centre. आप लोग को एक इंसर्ट करना है टेक्स्ट बॉक्स, तो यहाँ पर हम लोग टेक्स्ट बॉक्स को बॉक्स को इंसर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो टेक्स्ट बॉक्स हम लोग इंसर्ट कर लेते हैं पहले तो। तो यहाँ से आप लोग को क्या करना है, होम टैब के जस्ट बगल में है राइट साइड में इंसर्ट टैब, यहाँ पर से आप लोगों को टेक्स्ट बॉक्स में जाना है। टेक्स्ट बॉक्स में जाने के बाद आप लोग को एक विंडो खुलेगा, वहाँ पर आप लोगों को सिंपल टेक्स्ट बॉक्स भी दिखेगा या फिर आप लोग ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स करूंगा जो कि एक ईजी मेथड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो भी टेक्स्ट है उसको मैं कॉपी कर लूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पर आप लोगों को लिख के नहीं दिखाऊंगा, वहाँ पर आप लोगों को एग्जाम हॉल में टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर मैं कॉपी पेस्ट इसलिए करूंगा क्योंकि आप लोगों का टाइम थोड़ा सा सेव हो सके, ठीक है। तो यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर से टेक्स्ट को कॉपी करा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, पेस्ट कर दूंगा बॉक्स के अंदर, ठीक है। और इसका साइज क्या बोला है, ट्वेंटी का साइज बोला है। तो होम टैब में जाना है आप लोगों को, यहाँ पर ट्वेंटी का साइज प्रेस कर देना है और फॉन्ट क्या रहेगा, ताहमा। तो यहाँ पर आप लोगों को ताहमा कर लेना है, ठीक है। ध्यान रखना ये ताहमा हो चुका है और ये सारा चीज़ आप लोगों को बोल्ड करना है, तो ये बोल्ड कर लूँगा मैं, ऐसे आप लोग देख सकते हो बोल्ड में दिया हुआ है। और यहाँ पर देखो बॉक्स को आप लोगों को थोड़ा यहाँ पर बड़ा करना पड़ेगा, तो आप लोग एडजस्ट कर लो अपने हिसाब से। इसको मैं थोड़ा सा नीचे की ओर ड्रैग करता हूँ, ठीक है। इसको आप लोग थोड़ा सा कर लो, यहाँ से आप लोग लेफ्ट से में भी थोड़ा सा कर सकते हो। और इसका जो अलाइनमेंट है वो सेंटर की ओर है, जैसे कि यहाँ पर बोला गया है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो मैं इसको सेंटर कर दूंगा, पूरा चूज कर लिया हूँ, सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद सेंटर करने के लिए कंट्रोल ई या फिर आप लोग यहाँ भी प्रेस करोगे तो ये देखो आप लोगों का एज इट इज आ, आ गया है, ठीक है। लेकिन आप देखो ये जो टेक्स्ट बॉक्स में टेक्स्ट आ रहा है वो बिल्कुल मिडिल में नहीं आ रहा है और यहाँ पर देखो एकदम से मिडिल में आ रहा है। तो इसको करने के लिए आप लोग क्या करना पड़ेगा, इसको आप लोग सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद आप लोग फॉर्मेट टैब में जाओ। फॉर्मेट टैब में जाने के बाद आप लोग को अलाइन टेक्स्ट दिख रहा है, यहाँ पर आप लोग क्या करो, यहाँ पर देखो ऑलरेडी टॉप में क्या हुआ है, तो आप लोग मिडिल में कर लो। जैसे ही आप लोग मिडिल में करते हो तो ये देखो टेक्स्ट बॉक्स के एकदम से बीचों बीच आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो चुका है, टेक्स्ट बॉक्स मैंने फिल कर दिया। इसको चाहो तो आप लोग थोड़ा सा एडजस्ट अपने हिसाब से कर लो।
लेकिन ये जो कम्युनिटी बिहाइंड है ये नीचे ही आना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट पैराग्राफ को यहाँ पर टाइप कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो फॉन्ट साइज रखना है ट्वेल्व का रखना है, सिंगल लाइन स्पेस रखना है। ये जो पैराग्राफ है इस पैराग्राफ के बीच जितना भी लाइन है उसके उसके लाइन का जो स्पेस रहेगा, स्पेसिंग देना है, वो सिंगल रहेगा। अलाइनमेंट आप लोगों को जस्टिफाई करके रखना है, ठीक है। तो मैं पहले तो इसको कॉपी कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर कॉपी करा, देन मैंने यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आप लोगों को डबल क्लिक करना है तो आप लोगों को कर्सर यहाँ पर आ जाएगा। देन आप लोगों को यहाँ पर टाइप कॉपी पेस्ट मैं यहाँ पर कर दूंगा, कंट्रोल भी आप लोगों को तो वहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। ये ट्वेल्व का साइज रखना है तो मैं यहाँ पर ट्वेल्व का साइज रखूँगा। तो ट्वेल्व का साइज करने के लिए आप लोगों को फिर से यहाँ पर आना है, ट्वेल्व प्रेस कर देना है। यहाँ पर आप लोगों को ताहमा फॉन्ट देना है तो आप लोग ताहमा फॉन्ट दे लो, ठीक है। तो ये ताहमा फॉन्ट हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ बोल्ट में किया हुआ है, यहाँ पर प्लेंटी तक बोल्ड में है और यहाँ पर बिलियन से लेकर इंट तक बोल्ड में है। तो इसको मैं बोल्ड भी कर देता हूँ। तो इसको बोल्ड करने के लिए आप लोग क्या करना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करो, सेलेक्ट करके आप लोग कंट्रोल बी भी प्रेस कर सकते हो या फिर आप लोग यहाँ पे प्रेस करोगे तो ये बोल्ड हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। फिर देन आप लोगों को बिलियन से लेकर लास्ट तक बोल्ड करना है तो इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है, बोल्ड हो चुका है। अब इसको देखो जस्टिफाई बोला था, कहाँ पर क्या बोला था, हाँ जस्टिफाई बोला, तो आप लोगों को जस्टिफाई जो कि मैंने अभी तक नहीं करा है तो इसको मैं कंट्रोल आप लोग जे से भी कर सकते हो या फिर आप लोग यहाँ पर प्रेस करोगे तो ये देखो जस्टिफाई हो जाएगा। तो ये जस्टिफाई हो चुका है, ठीक है। अब देखो आप लोगों का एक कंफ्यूजन आएगा छोटा सा। ये जो यहाँ पर देख सकते हो टेक्नोलॉजी ऑफ, ये लाइन जो फर्स्ट लाइन है वहाँ पर ऑफ में एंड हो रहा है राइट साइड में, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है रीचर में एंड हो रहा है, ठीक है। तो ये क्यों हो रहा है मैं बता दूं आप लोगों को। ये देखो आप लोगों को यहाँ पर जो आप लोग पीडीएफ देख सकते हो, यहाँ पर टेक्स्ट जो है, कुछ टेक्स्ट जो इंस्ट्रक्शन वाला टेक्स्ट है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंस्ट्रक्शन वाला जो टेक्स्ट है ना वो आप लोगों का लेफ्ट साइड में दिया हुआ है, इसीलिए ये आप लोगों का राइट साइड में थोड़ा सा ज़्यादा घसका हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना रीचर। तो आप लोगों को, आप लोग चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो एज इट इज़ करके मैं दिखा भी देता हूँ आप लोगों को, ताकि आप लोगों का कोई कंफ्यूजन ना, आप लोग कर्सर पैराग्राफ में कहीं भी रख दो, ठीक है। उसके बाद आप लोग को रूलर में जाना है, रूलर देख रहे हो आप लोग, रूलर में जो आप लोग को एक छोटा सा बॉक्स दिख रहा है सबसे नीचे, वहां पर आप लोग को रूलर को टच करना है। देन आप लोगों को इसको राइट की ओर थोड़ा सा, लेफ्ट की ओर थोड़ा सा, राइट की ओर थोड़ा सा इसको ड्रैग करते जाना है, ठीक है, ड्रैग करते जाना है जब तक कि रीचर जो है लास्ट पोजीशन में ना आ जाए। तो देखो आप लोग का रीचर अब लास्ट पोजीशन में आ, आ चुका है, reacher last that world middle generation as it is आप लोग देख सकते हो सेम ही है, ठीक है। लेकिन देखो आप लोगों को ये सारा चीज़ नहीं करना है, ठीक है, ध्यान रखना है। ये देखो टेक्स्ट दिया हुआ है इसीलिए ये इस तरह से दिख रहा है। आप लोग अगर ऐसा कर लेते हो तो आप लोगों का मार्क्स श्योर कटेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना, आप लोगों को एज इट इज़ नहीं करना है। मैं आप लोगों को करके दिखा दिया ताकि आप लोगों का कन्फ्यूजन थोड़ा सा क्लियर हो सके, ठीक है। तो मैं पहले जैसा कर लेता हूँ, इसको जैसा था वैसे ही कर लेते हैं, ठीक है। और बॉक्स को मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ क्योंकि ये सही नहीं लग रहा तो मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। चलो मैंने इसको थोड़ा सा एडजस्ट भी कर दिया।
अब चलो देख लेते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ को हम लोग लिखेंगे। अब देखो नेक्स्ट पैराग्राफ को हम लोग लिखेंगे, उससे पहले आप लोगों का एक छोटा सा डाउट बनता था कि ये जो पैराग्राफ एंड हुआ यहाँ पर क्या स्पेस देना है, ठीक है, इसके बीच में जो स्पेस क्या देना है। देखो आपको जब तक मेंशन नहीं करा जाए कि पैराग्राफ आफ्टर पैराग्राफ या फिर बिफोर पैराग्राफ का स्पेस, तब तक आप लोगों को जस्ट इंटर करना है, ठीक है, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, ध्यान रखना। और इसके बीच क्या बोला था, सिंगल लाइन स्पेस, ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सिंगल लाइन, तो हम लोग एक बार चेक भी करके दिखा देते हैं, बाय डिफॉल्ट ये सिंगल ही रहता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो आप लोग को यहाँ पर जाना है, देखो ये सिंगल है, सिंगल मतलब वन, या फिर आप लोग लाइन स्पेस में चले जाओ और सिंगल देख रहे हो आप लोग लाइन स्पेसिंग, तो इसको भी ओके कर सकते हो, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को टू टाइम इंटर प्रेस करना है, देन आप लोग को लिखने स्टार्ट कर देना है। एक बार आपने गैप दिया, ठीक है, देन दूसरा वाला में आप लोगों को लिखने स्टार्ट कर देना है, ध्यान रखना, ठीक है। क्या करना है, आप लोगों को एक बार इंटर प्रेस करना है, देन दूसरा जब इंटर प्रेस करोगे आप लोगों को यहाँ से लिखना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। देखो ये वाला बहुत कोई वीडियो डालते हैं यूट्यूब में, लेकिन क्या करते हैं इस वाला पार्ट को ही वो लोग वो काट देते हैं, ठीक है, ताकि आप लोगों का कन्फ्यूजन बन जाता है आप लोगों का, ठीक है। लेकिन मैं जो भी आप लोगों को बताऊंगा हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी में बताऊंगा, अदरवाइज मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। बाकी देखो अब इसको मेरे को ये करना है, ठीक है, तो मैं इसको कंट्रोल सी कर लूँगा, कॉपी कर लूँगा यहाँ से, ठीक है। देन आप लोगों के फॉन्ट साइज टेन बोला है, सिंगल लाइन स्पेस, यहाँ पर लेफ्ट अलाइन देखने देने को आप लोगों को है, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ, यहाँ पर कंट्रोल भी करके कॉपी मैंने करा। देन इसका साइज रहेगा टेन का, तो मैं यहाँ पर टेन का साइज करूँगा। ताहमा फॉन्ट देना है तो आप लोगों को ताहमा देना है, ठीक है, तो ताहमा कर लो। तो ये आप लोग देख सकते हो मैंने ताहमा कर दिया। उसके बाद टेन तो साइज हो ही चुका है। अब क्या बोला था, अलाइनमेंट लेफ्ट करना है, ठीक है, ध्यान रखना लेफ्ट अलाइनमेंट करना है। तो लेफ्ट अलाइनमेंट के लिए आप लोग क्या कर सकते हो, कंट्रोल एल प्रेस कर सकते हो, या फिर बॉक्स में आप लोग ये वाला यहाँ पर कर लो, तो ये देखो लेफ्ट में अलाइन हो जाएगा, ठीक है। या तो कंट्रोल एल करो या फिर आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो ये लेफ्ट में अलाइन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। अब देखो मैं एक चीज़ और डाउट क्लियर करना चाहता हूँ आप लोगों को। ये जो आप लोगों को एग्जामिनर दिया है, ठीक है, सीट दिया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये जो आप लोग देख रहे हो, ये जो है ना एकदम से जस्टिफाई किया हुआ है, सारा का सारा पैराग्राफ जस्टिफाई किया हुआ है, लेकिन इन्होंने बोला है क्या अलाइनमेंट लेफ्ट रखना है, ध्यान देना। ऐसा नहीं है कि आप लोग ये सोचो कि हमको एज इट इज़ करना है, एज इट इज़ के चक्कर में आप लोगों का मार्क्स भी कट सकता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सिंगल लाइन स्पेस देख लेंगे एक बार। देखो एज इट ये सिंगल लाइन स्पेस ही होता है, तो एक बार फिर भी चेक कर लो संतुष्टि के लिए। तो ये वन का स्पेस हो चुका है, और यहाँ पर देखो ताहमा टेन का बोला था तो टेन का मैंने कर दिया है। उसके बाद लाइन अलाइनमेंट बोला था लेफ्ट, तो लेफ्ट कर दिया, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को एक बोल्ड में देखने को मिल रहा है फोर से लेकर एवरीवेयर तक, देन अंडरलाइन भी आप लोगों को करना है। तो फोर से लेकर हम लोग लास्ट तक कर लेंगे। तो यहाँ पर फोर कहाँ पर है, फोर यहाँ पर है, ठीक है। इसको हम लोग बोल्ड कर लेंगे।
यहाँ पर मैं एक बार और और एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये सारा टेन का साइज है ना, हाँ टेन का साइज है। यहाँ पर हम लोग देख लेंगे। हाँ ये देखो ये क्या हो रहा है भाई, इसको मैं ताहोमा फिर से एक बार टाइप कर देता हूँ। ताहोमा ही ऑलरेडी है इसे, ठीक है, इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना है। यहाँ पर मैं टेन कर देता हूँ क्योंकि ये दिख नहीं रहा है, तो इसको आप लोगों को कर लेना है। तो देखो ये यहाँ से यहाँ तक बोल्ड बोला था तो मैंने बोल्ड करके भी दिखा दिया। आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को दिखेगा ताहोमा टेन साइज, ठीक है। तो ये हो चुका है। उसके बाद आप लोगों को क्या बोला है, यहाँ पर देखो सिंगल लाइन स्पेस, तो इसमें तो मैंने दिखाई दिया आप लोगों को, ये सिंगल लाइन स्पेस ही है। आप लोगों को मैं फिर से दिखा देता हूँ, देखो ये सिंगल लाइन स्पेस है, ठीक है, ध्यान रखना, ये हो चुका है। अब आप लोगों को क्या करना है, अब आप लोगों का फिर से वही डाउट आएगा, यहाँ पर तीन लाइन है और यहाँ पर दो लाइन है, जो कि मैंने अभी अब आप लोगों को बता दिया, ठीक है। इसको थोड़ा सा ड्रैग कर लोगे तो वो एज इट इज़ आ जाएगा, लेकिन आप लोगों को उस तरह से नहीं करना है कुछ। तो आप लोगों को एक इंटर प्रेस करना है, then second second enter जब इंटर जब प्रेस करोगे यहाँ से आप लोगों को लिखना स्टार्ट कर देना दूसरा पैराग्राफ, ठीक है। और यहाँ पर देखो अंडरलाइन बोला था, अंडरलाइन ध्यान रखना, तो मैं यहाँ पर अंडरलाइन भी कर देता हूँ, ठीक है। तो ये अंडरलाइन भी हो चुका है। अब मैं इसको कॉपी कर लूँगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लूँगा। कंट्रोल सी मैंने करा तो ये कॉपी हो चुका है। अब हम लोगों को साइज रखना है इलेवन का। नेक्स्ट पैराग्राफ का साइज जो है इलेवन का रहेगा फॉन्ट साइज। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल भी कर दूंगा। यहाँ पर जो इसका साइज रहेगा ताहोमा में, मैं ताहोमा कर लूँगा, ताहोमा में टू इलेवन साइज, ठीक है, जो कि ऑलरेडी है। अगर नहीं होगा तो आप लोग इलेवन टाइप कर लो, ठीक है, तो इलेवन टाइप कर लेना आप लोग। तो ये हो चुका है। अब यहाँ पर क्या बोला है, राइट अलाइनमेंट, ध्यान देखो यहाँ पर क्या बोला है, राइट अलाइनमेंट। तो राइट अलाइनमेंट के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको सिलेक्ट करेंगे पहले, कंट्रोल आर करो या फिर आप लोग यहाँ पर प्रेस कर दो कीबोर्ड से, सॉरी माउस से, तो ये देखो ये राइट की ओर अलाइनमेंट हो जाएगा, ठीक है। और देखो यहाँ पर फिर से मैं बता दूँ, यहाँ पर देखो ये जो सारा का सारा जितना भी पैराग्राफ दिया हुआ है ये आप लोगों का आप, आप लोगों का जस्टिफाई किया हुआ है, ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन आप लोगों को जो बोला गया है वही करना है। और यहाँ पर क्या बोला है, डबल लाइन स्पेस, ठीक है, इसका जो पैराग्राफ के अंदर आप लोगों को डबल लाइन स्पेस देना है, लेकिन ये इन्होंने करके नहीं बताया है, लेकिन आप लोगों को करना है, ध्यान रखना, ठीक है। तो इसको आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। डबल लाइन स्पेस देने के लिए क्या करना है, आप लोग यहाँ से भी डबल कर सकते हो या फिर आप लोग लाइन स्पेस में चले जाओ। लाइन स्पेस में जाने के बाद डबल में क्लिक कर दो, ओके कर दो, तो ये डबल स्पेस हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना, ये हो चुका है। अब आप लोगों को कुछ बोल्ड बोला है क्या, देख लेते हैं एक बार। बोल्ड तो नहीं बोला, इलेवन का साइज, अलाइनमेंट राइट, बोल्ड नहीं बोला है, ठीक है। अब हम लोग को नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करना है, तो उसको कैसे करेंगे, आप लोगों को देखो मैंने जो बताया, एक इंटर आप लोगों को प्रेस करना है। एक इंटर आप लोग जैसे ही प्रेस करोगे ना, ये आप लोग इस बीच में जितना का गैप दिए थे डबल का, तो ये डबल का ही हो जाएगा, ठीक है। देन आप लोग क्या करना है, यहाँ पर एक इंटर प्रेस करना है, फिर से मैं बता रहा हूँ, एक स्पेस, एक इंटर प्रेस करना है। देन आप लोग को यहाँ पर चले जाना है, देखो ये टू का ही हो जाएगा। अगर यहाँ पर मैंने लाइन का स्पेस अगर टू लिया है तो ये पैराग्राफ के बाद भी बाय डिफॉल्ट जानते हो ना, पैराग्राफ को ही ये पैराग्राफ ये देखो बाय डिफ़ॉल्ट ये पैराग्राफ को ही चूज कर लेता है, ठीक है। तो आप लोगों को फिर से सिंगल कर लेना है, ठीक है। तो चलो मैं इसको फिर से एक बार बताता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को और कंफ्यूजन एकदम नहीं होना चाहिए। तो आप लोग यहाँ पर आए, यहाँ पर क्या है डबल, आप लोग जैसे ही क्लिक एंटर करोगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा, जो कि डबल स्पेस है, जो कि बाय डिफॉल्ट ये पैराग्राफ में जो भी आप लोग लाइन में स्पेस देते हो वही पैराग्राफ में भी आप लोग का बाय डिफॉल्ट ले लेता है, ठीक है, क्लियर। उसके बाद आप लोग क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद आप लोग को सिंगल कर लेना है। अगर आप लोग सिंगल नहीं कर, करते हो और इंटर कर देते हो तो ये बहुत बड़ा एक गैप बन जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर सिंगल जाना है, फिर एक एक इंटर प्रेस करना है, देन आप लोग को लिखने स्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पर देखो कर्सर यहाँ पर है, तो आप लोग क्या करोगे, कंट्रोल एल कर लोगे, कंट्रोल एल करोगे, ठीक है। कंट्रोल एल जैसे करोगे कर्सर आप लोग का यहाँ पर आ जाएगा। अब आप लोग को नेक्स्ट पैराग्राफ यहाँ से स्टार्ट कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर दूंगा। यहाँ पहले मैं कॉपी कर लेता हूँ ये वाला, इसको मैं कॉपी कर लूंगा, ठीक है। और यहाँ पर देखो कुछ चीज़ें आप लोगों को इटलिक फॉर्म में रखना था, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों ने देखा ही नहीं, मैंने मिस कर दिया। सम के बाद आप लोगों को डेथ तक क्या करना है, सम से लेकर आप लोगों को डेथ तक में आप लोगों को इटलिक फॉर्म में रखना है। तो सम कहाँ पर है, सम से लेकर मैंने इसको इटलिक फॉर्म में करने के लिए कंट्रोल आई या फिर आप लोग यहाँ भी प्रेस कर सकते हो। तो देखो ये इटलिक फॉर्म में आ चुका है। और एक बार इसका साइज देख लेते हैं, इलेवन ही है ना, हाँ इलेवन ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप लोग यहाँ पर आ चुके थे, यहाँ पर थे, ठीक है। यहाँ पर अभी देखो डबल का ही है, एक इंटर प्रेस करना है, देन आप लोगों को सिंगल में चले जाना है, देन आप लोगों को नेक्स्ट में स्टार्ट कर देना है। नेक्स्ट लाइन में आप लोगों को दूसरा पैराग्राफ स्टार्ट कर देना है। मैं इसको कंट्रोल एल कर दूंगा तो ये देखो कर्सर आप लोग का यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। इटलिक से मैं हटा देता हूँ इसको, उसके बाद मैं नेक्स्ट लाइन को लिख लूँगा, ठीक है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ पहले, तो मैंने यहाँ पर देखो कॉपी कर लेता हूँ पहले, देखो ये कॉपी नहीं हो रहा है, तो मैं इसको एक मिनट रुक जाऊँ, तो इसको मैं क्या करूँगा, फिर से करूँगा एक बार। तो ये देखो सिलेक्ट हो चुका है, मैं इसको अब कंट्रोल सी कर लूँगा, देन यहाँ पर मैं कंट्रोल भी कर दूंगा, ठीक है। तो ये कंट्रोल भी हो चुका है, तो ये मैंने पेस्ट कर दिया है। अब इसका जो जो साइज बोलेगा वो मैं कर लूँगा। ये ताहमा पहले कर लेते हैं, मैं कर लेता हूँ, ठीक है। ताहमा मैंने कर लिया, उसके बाद साइज़ क्या बोला है देख लेते हैं, ट्वेल्व का साइज, तो आप लोगों को इसको ट्वेल्व का साइज कर देना है। यहाँ पर ट्वेल्व टाइप कर दो, ठीक है, ट्वेल्व टाइप हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को जो भी बोला गया है वही करना है। इसमें राइट बोला था, उसके नीचे वाला में सेंटर बोला है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सेंटर, सेंटर करने के लिए आप लोग क्या कर सकते हो, कंट्रोल ई या फिर यहाँ पर प्रेस करो, तो ये देखो सेंटर में हो चुका है। लेकिन यहाँ पर देखो इन्होंने सेंटर में फिर से इन्होंने सेंटर में दे दिया, सारा चीज़ आप लोगों को जस्टिफाई करके रख दिया है, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद आप लोगों को दा से लेकर सुसाइड तक बोल्ड कर देना है, तो यहाँ पर मैं बोल्ड कर दूंगा।
दा से लेकर सुसाइड तक आप लोगों को क्या करना है, बोल्ड करना है। तो दा से लेकर सुसाइड तक मैंने क्या करा, बोल्ड कर दिया, ठीक है। तो अब आप लोग का एज इट इज़ हो चुका है, देख सकते हो आप लोगों को ताहमा बारह का साइज, बारह का साइज है, ठीक है। उसके बाद जो बोल्ड पार्ट बोला था मैंने बोल्ड भी कर दिया, और ये सेंटर अलाइनमेंट बोला था तो मैंने सेंटर भी कर दिया है, ठीक है। तो ये हो चुका है। अब हम लोग देख लेंगे क्या क्या इसमें करना है। यहाँ पर क्या बोल रहा है देखो, इंसर्ट पेज नंबर, आप लोगों को एक पेज नंबर इंसर्ट करना है at the bottom of the page, इस इस टाइप का, ठीक है। बॉटम ऑफ द पेज में पेज वन ऑफ वन। तो आप लोग इसको कैसे करोगे, आप लोग को इंसर्ट टैब में चले जाना है। इंसर्ट टैब में जाने के बाद आप लोग कहाँ जाना है, इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हेडर, फुटर, पेज नंबर। तो आप लोगों को पेज नंबर में चले जाना है। बॉटम ऑफ द पेज बोला था तो मैंने बॉटम ऑफ द पेज में जाना है। देन इस इस विंडो में आ जाना है। इस विंडो में आप लोग थोड़ा सा नीचे जाओगे, ठीक है। नीचे जाओगे तो आप लोग पेज वन ऑफ वन दिखेगा, ठीक है, जरूर दिखेगा। तो आप लोग थोड़ा सा चले जाओगे तो यहाँ पर देखो पेज वन ऑफ वन छोटा सा दिख रहा है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर क्लिक कर देना है तो ये पेज वन ऑफ वन आप लोगों को देखने लग जाएगा, ठीक है। तो इसको आप लोग चाहो तो ट्वेल्व ताहमा में कर देता हूँ ताकि बेटर रहेगा, ताहमा, ठीक है। तो ये ताहमा हो चुका है, इसको चाहो तो आप लोग बोल्ड भी कर दो क्योंकि यहाँ पर आप लोग को दिख रहा है बोल्ड फॉर्म में दिख रहा है, ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो ये आ चुका है। अब आप लोगों का सारा चीज़ कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो मैं आप लोग डिज़ाइन में जाना है, डिज़ाइन टैब में जाने के बाद इसको क्लोज कर देना है। तो आप लोग का एज इट इज़ जैसा था वैसा आप लोगों का बन चुका है, ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। और मैंने आशा करता हूँ कि आप लोगों का जो ये वाला पैराग्राफ का जो डिफरेंस में आप लोगों का जो डाउट था वो मैं क्लियर कर सका हूँ, ठीक है। अब आप लोगों का कोई फर्दर डाउट नहीं होगा। बाकी आप लोगों का कोई भी छोटा से छोटा डाउट होता है तो आप लोग कमेंट करके पूछो, या फिर आप लोग टेलीग्राम में स्क्रीनशॉट कर करके भेजो, ताकि देखो स्क्रीनशॉट भेजने से मैं उसको थोड़ा सा ज़्यादा एग्जैक्ट बता पाऊंगा कि आप लोगों को प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.